फरीदाबाद में बीकॉम फाइनल ईयर की छात्रा की गोली मारकर हत्या करने वाला दूसरा आरोपी भी पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर आरोपी की शनाख्त कर ली है। आपको बता दें कि सोमवार को एक तरफा प्यार में दबाव बना रहा युवक दोस्तों के साथ अपहरण के इरादे से आया था। इस दौरान वह छात्रा को गोली मारकर फरार हो गया। पुलिस ने आरोपी रेहान को नूह से गिरफ्तार किया है। इससे पहले सोमवार देर रात तौसीफ को नूह से गिरफ्तार कर लिया गया था। वहीं मंगलवार सुबह निकिता के परिजनों ने बल्लभगढ़ सोहना मार्ग पर चक्का जाम भी किया था। उन्होंने फरार आरोपी की गिरफ्तारी की मांग की थी। बता दें कि आरोपी स्कूल टाइम में छात्रा के साथ पढ़ता था। मुख्य आरोपी तभी से उस पर दोस्ती करने का दबाव बना रहा था। फरीदाबाद में सोमवार को बदमाशों ने कॉलेज से लौट रही छात्रा की गोली मारकर हत्या कर दी थी। मृतक बीकॉम फाइनल ईयर की छात्रा थी। परिजनों के मुताबिक आरोपी तौसीफ छात्रा के साथ स्कूल टाइम में पढ़ता था, तभी से वह छात्रा पर दोस्ती का दबाव बना रहा था। बल्लभगढ़ के डीसीपी के मुताबिक आरोपी तौसीफ को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जानकारी के मुताबिक मृतक निकिता तोमर अग्रवाल कॉलेज बल्लभगढ़ पेपर देने गई थी। शाम चार बजे घर वापस लौटते समय वह अपने भाई का इंतजार कर रही थी। तभी आई टेन कार से तौसीफ अपने कुछ दोस्तों के साथ आ गया। तौसीफ ने निकिता को अपनी गाड़ी में खींचने की कोशिश की। विरोध करने पर बदमाशों ने कनपटी पर गोली मार दी। मृतका को गोली तब मारी गई जब वह सोमवार चार बजे अग्रवाल कॉलेज बल्लभगढ़ से पेपर देकर घर जा रही थी। मृतक के पिता मूलचंद तोमर ने बताया कि तौसीफ नाम का एक लड़का बारहवीं तक निकिता के साथ ही पढ़ता था। उसने कई बार दोस्ती के लिए निकिता पर दबाव बनाया। तौसीफ उस पर धर्म परिवर्तन का दबाव भी बना रहा था। 2018 में तौसीफ ने निकिता को अगवा किया था। हालांकि तब बदनामी के डर से परिजनों ने किसी तरह समझौता कर लिया था। मृतक निकिता के पिता मूलचंद तोमर ने बताया कि वह लेफ्टिनेंट बनकर देश की सेवा करना चाहती थी। पिता ने बताया कि निकिता पढ़ने में काफी अच्छी थी। बारहवीं में भी पचानवे प्रतिशत नंबर आए थे और बीकॉम में भी दोनों साल टॉपर रही थी। इस बार फिर टॉप करने के लिए मेहनत कर रही थी। वह लेफ्टिनेंट बनकर देश की सेवा करना चाहती थी। उसने हाल ही में एयरफोर्स की परीक्षा भी दी थी। साथ ही एनडीए के लिए भी लगातार तैयारी कर रही थी। बताते चलें कि पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपी की सीसीटीवी कैमरे की फुटेज के आधार पर शनाख्त भी कर ली गई है। एसीपी जयवीर राठी ने बताया कि आरोपी रेहान को नूह से गिरफ्तार किया गया। इससे पहले सोमवार देर रात तौसीफ को नूह से गिरफ्तार किया गया था। वहीं मंगलवार सुबह निकिता के परिजन ने बल्लभगढ़ सोहना मार्ग पर भी चक्का जाम किया।
ये पहले केस हुआ था जी कि पहले भी छीना झपटी कर रहे थे ऐसे ही तो हमने रिपोर्ट भी करवाई थी। तो उसका जो है हमने कहा लड़की का मामला है चलो खत्म कर देते हैं इसको। अब फिर वही लड़के थे जी सारे।
फास्ट कोर्ट में तुरंत कार्रवाई चाहिए और प्रशासन अगर कार्रवाई करने में सक्षम नहीं है तो हम खुद कार्रवाई करेंगे। हर एक हिंदू यहाँ पर हथियार उठाएगा, हर एक हिंदू हिंदू की बेटी है तो कोई भी कुछ भी करेगा, मुसलमान की होती तो सारा प्रशासन इकट्ठा हो जाता है यहाँ पर।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.